Tejashwi Yadav अपनी यात्रा जो है वो अधूरी तरीके से पूरा कर रहे थे, मतलब कि Tejashwi Yadav अधूरे थे, वो पूरे अब हुए हैं और पूरे कैसे हुए हैं वो भी हम आपको बताएंगे। Tejashwi Yadav अकेले चले थे अपनी यात्रा करने, परिवार के सदस्य कोई साथ नहीं था, पार्टी तो थी, परिवार का सदस्य कोई साथ नहीं था, यानी कि उनके बड़े भाई साहब उनके साथ नहीं चल रहे थे। लेकिन अब Tejashwi Yadav पूरे हो गए हैं। Tejashwi Yadav के बड़े भाई साहब यानी tej pratap yadav अब तेजस्वी के साथ आ गए हैं और जो बीते दिनों यात्रा पहुंची गया, नवादा, नालंदा, जहानाबाद, उसमें tej pratap yadav Tejashwi Yadav के साथ दिखे। तस्वीरें देखिए किस तरीके से छोटे भाई जो है वो बड़े भाई से बातचीत कर रहे हैं और बड़ा भाई भी छोटे भाई का हाथ पकड़कर और जनता के सामने दिखा रहा है कि अगला मुख्यमंत्री यही होगा, आपका आशीर्वाद चाहिए। और फिर tej pratap अपने सोशल मीडिया से इस बात की जानकारी भी देते हैं और लिखते हैं कि आज jan vishwas yatra के दौरान गया, नवादा, नालंदाबाद और जहानाबाद के देवतुल्य जनता का आशीर्वाद प्राप्त हुआ। जनता ही सर्वशक्तिमान और सर्वोपरि है। आपके विश्वास, स्नेह और प्रेम के लिए आपका आत्मन से आभार और आप साथ रहें। हम हर कदम पर आपके सहयोग के लिए तत्पर रहेंगे और आपकी लड़ाई को निरंतर आगे बढ़ाते रहेंगे। और उन्होंने देखिए, tej pratap yadav ने Tejashwi Yadav के साथ खड़े होकर जनता का अभिवादन स्वीकार किया और Tejashwi Yadav का हाथ उठाकर आगे बढ़ाया और उसके बाद क्या अपने पिता की तस्वीर को भी जनता को दिखाया कि यही है गरीबों के मसीहा, यही है जिनकी वजह से आज आप सभी सम-, जातियों के समान बैठ रहे हैं। और देखिए किस तरीके से tej pratap yadav जो है वो फूले ना समा रहे हैं। बीते दिनों एक खबर चली थी कि tej pratap yadav जो है वो नाराज़ हैं क्योंकि Tejashwi Yadav ने उनको नहीं पूछा, लेकिन Tejashwi Yadav ने जैसे ही फ़ोन किया tej pratap yadav नंगे पांव दौड़े भागे कि चलो भाई अब छोटे भाई का साथ देना है, खड़े रहना है एकदम। और tej pratap yadav ने दिखाया कि जब भी भाई को ज़रूरत पड़ेगी मैं दौड़ा चला आऊँगा। हालांकि भाई में विवाद किसी बात को लेकर नहीं है, विवाद पहले रहता था संजय यादव को लेकर, वो सारी विवादें ख़त्म हो चुकी हैं क्योंकि अब लालू प्रसाद यादव पटना में रहते हैं। अब दोनों बेटों को उनको संभालने आता है कि किसको कैसे संभालना है और किसको कैसे मनाना है। तो देखिए Tejashwi Yadav की जनविश्वास यात्रा और tej pratap yadav का सहयोग, jan vishwas yatra अब पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। अभी यात्रा बाकी है। यात्रा एक तारीख को जो है पटना पहुंचेगी और जब पटना पहुंचेगी तो पटना का माहौल कैसा होगा वो भी हम आपको बताएंगे। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.